वैसे तो Bihar Board Class 12 का जो इंग्लिश का बुक है, हर एक चैप्टर का लाइन बाय लाइन मैंने एक्सप्लेनेशन हिंदी में बहुत बढ़िया से कर दिया है। ये जो चैप्टर है, पहला चैप्टर, इसमें मैंने जो इम्पोर्टेंट लाइंस था उसका मैंने एक्सप्लेनेशन किया था। उस पर करीब छः लाख व्यूज़ जो हैं वो गए हैं, आप लोग देख सकते हैं। लेकिन मैंने लाइन बाय लाइन मैंने अर्थ नहीं समझाया था, तो बहुत सारे कमेंट्स उसमें आ रहे थे कि sir line by line line by line जो है वो अर्थ समझाइए। तो इस चैप्टर में हम इसका लाइन बाय लाइन पूरे चैप्टर का हम लोग मीनिंग देखेंगे। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दे, अच्छा लगेगा ही, प्लीज़ देखिए पूरा वीडियो, बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा, Mahatma Gandhi के विचार से अवगत होने को मिलेगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दें ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। 11th का भी वीडियो बना है और क्लास 10th का मैथमेटिक्स का मैं वीडियो अपलोड करता हूं। और दूसरा चैनल है हमारा Tutorial Planet 2.0, उसे भी सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये चैप्टर का नाम है Indian Civilization and Culture, भारतीय सभ्यता और संस्कृति। ये हमारा जो पेंसिल है वो जहाँ जहाँ जाएगा उस वर्ड का मीनिंग वो होगा। वैसे मैं बोलूँगा भी, तो ध्यान से बस आप लोग हेडफोन लगा लें और साइड में बैठ करके देखिए, पूरा चैप्टर आपको समझ में आ जाएगा और बहुत सारा कुछ सीखने को मिलेगा। मोहनदास करमचंद गांधी, जिनका जन्म 1869 में और इनकी मृत्यु 1948 में हुई थी, पॉपुलरली नोन एज बापू, लोकप्रियता के आधार पर उन्हें बापू कहकर बुलाया जाता था, बापू के नाम से जाने जाते थे, या और the father of the nation, राष्ट्रपिता के नाम से जाने जाते थे। Was more a spiritual leader than a politician, way politician से ज़्यादा एक स्पिरिचुअल लीडर के रूप में जाने जाते थे। पॉलिटिशियन का मतलब होता है जो कुर्सी के लिए लड़ता है उसे पॉलिटिशियन कहते हैं, नेता। लेकिन स्पिरिचुअल लीडर थे ये, ये पॉलिटिशियन नहीं थे। स्पिरिचुअल लीडर का मतलब होता है आध्यात्मिक नेता, जो सबको साथ में लेकर के सबकी भलाई को लेकर के काम करे, उसे स्पिरिचुअल लीडर कहते हैं। और पॉलिटिशियन मतलब नेता, मतलब जो सिर्फ गद्दी के लिए लड़ता है, सीट के लिए, सत्ता के लिए लड़ता है, वो पॉलिटिशियन है। तो ये पॉलिटिशियन नहीं थे, ये स्पिरिचुअल लीडर थे। ठीक है। He successfully used truth and non violence, इन्होंने सफलतापूर्वक यूज़ किया, प्रयोग किया सत्य और अहिंसा को as the chief weapons against the British rule. अंग्रेजी हुकूमत, अंग्रेजी हुकूमत ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट में, खिलाफ इन्होंने मुख्य हथियार के रूप में सत्य और अहिंसा का प्रयोग किया सक्सेसफुली, सफलतापूर्वक, इन इंडिया, भारत में, and helped India gain independence, और भारत को आज़ादी गेन करने में, प्राप्त करने में इन्होंने मदद किया। फ्रॉम 1915 टिल 1948, 1915 ईस्वी से लेकर के 1948 जब तक इनकी मृत्यु हो गई तब तक ही कंप्लीटली डोमिनेटेड इंडियन पॉलिटिक्स, इन्होंने इंडियन पॉलिटिक्स पर कंप्लीटली पूरी तरीके से इनका प्रभुत्व था। ठीक है, इनका, इनका, इनका जोर था पूरा, पूरी तरीके से इंडियन पॉलिटिक्स इनके हाथों में था 15 से 48 के बीच में।
He died at the hands of a fanatic on 30 January 1948. 30 जनवरी 1948 को एक धर्मांध, फैनेटिक का मतलब होता है धर्मांध व्यक्ति, जो धर्म में अंधा हो जाए, धर्मांध व्यक्ति के हाथों इनकी मृत्यु हो गई, गोली मार दिया इनको, नाथूराम गोडसे नाम था उसका। हिज ऑटोबायोग्राफी, इनकी जो ऑटोबायोग्राफी है, एक होता है बायोग्राफी जो किसी महान व्यक्ति के बारे में दूसरा कोई लेखक लिखता है तो वो बायोग्राफी कहलाती है। और जब किसी, जब कोई व्यक्ति, जब कोई महान व्यक्ति या कोई भी व्यक्ति अपने बारे में खुद लिखता है अपनी कहानी, तो उसको ऑटोबायोग्राफी कहते हैं, आत्मकथा। उस आत्मकथा का नाम था my experiments with truth. Play store पर यह बुक भी मिल जाएगा, आप लोग पढ़ सकते हैं। एंड द, उन्होंने जो आत्मकथा लिखी अपनी, उसमें and the numerous articles that he wrote for Young India, और असंख्य बहुत सारे अनंत आर्टिकल्स that he wrote जो उन्होंने लिखा यंग इंडिया के लिए। यंग इंडिया जो है वो एक पत्रिका था, न्यूज़पेपर था, जिसमें ये अपना आर्टिकल लिखते रहते थे। एंड द स्पीचेस, और जो भाषण दैट ही डिलीवर्ड, जो उन्होंने दिया ऑन डिफरेंट ओकेजन्स, अलग अलग अवसरों पर जो उन्होंने भाषण दिया, ये सारी तीनों चीज़ें रिवील हिम, उन्हें साबित करती है, बताती है, not only as an original thinker, एक सच्चे विचारक के रूप में, बट ऑल्सो, बल्कि as a great master of chaste, कि ये जो थे वो एक सादा जीवन जीने वाले एक महान व्यक्ति थे, एक सच्चे धर्मात्मा थे, इस रूप में इन्हें बताती है ये सारी चीज़ें। इनका ये किताब यंग इंडिया में लिखे गए इनके बहुत सारे आर्टिकल्स और इन्होंने जो भाषण दिया वो, ये इन्हें साबित करते हैं कि ये एक ग्रेट मास्टर ऑफ चेस्ट थे, बहुत बड़े धर्मात्मा थे, सादा जीवन जीने वाले बहुत बड़े महान व्यक्ति थे। आइडियोमैटिक इंग्लिश, और इनकी जो इंग्लिश थी वो आइडियोमैटिक थी। इडियम, इडियम आप लोग मुहावरा सुन, सुने होंगे, मुहावरा, इडियम और फ्रेज आपको याद करना पड़ेगा ट्वेल्थ के ग्रामर की तैयारी करने के लिए। ग्रामर की तैयारी भी मैं कराऊंगा, बहुत जल्द स्टार्ट होगा, आप लोग कनेक्ट रहें हमारे चैनल से। इडियोमैटिक इंग्लिश के लिए जो मुहावरेदार इंग्लिश है, इनकी इंग्लिश मुहावरेदार थी ताकि लोगों को और अच्छे से समझ में आती थी। इन द फॉलोइंग एक्सट्रैक्ट, ये जो सारांश है, जो इस किताब का सारांश है, मतलब पूरा किताब नहीं है, उसकी जो मूल बातें हैं वो इस चैप्टर में लिखी गई है। Indian civilization and culture, Gandhi ji talks about the sound foundation of Indian civilization. भारतीय सभ्यता की जो साउंड फाउंडेशन है, जो स्वस्थ नींव है, उसके बारे में गांधी जी बात करते हैं। Which has successfully withstood the passage of time, जो सभ्यता सब सफलतापूर्वक खड़ी रही समय के साथ, समय के साथ सफलतापूर्वक खड़ी रही। द वेस्टर्न सिविलाइजेशन, जो पश्चिमी सभ्यता है, विच हैज़ द टेंडेंसी, जिसकी प्रवृत्ति है, जिसकी टेंडेंसी है टू प्रिविलेज मटेरियलिटी, जो मटेरियलिटी को बढ़ावा देता है, आधुनिकता को बढ़ावा देता है, जो जो इंसान के फिजिकल ज़रूरत को, जो शारीरिक ज़रूरत है, ऐशो आराम को बढ़ावा देता है, can not match the Indian civilization. वो सभ्यता, पश्चिमी सभ्यता जो है, वेस्टर्न सिविलाइजेशन, वो कभी भी भारतीय सभ्यता के साथ मैच नहीं कर सकती है। क्यों? क्योंकि भारतीय सभ्यता जो है that elevates the moral being, क्योंकि हमारी सभ्यता वो मोरलिटी को बढ़ावा देती है, जो नैतिकता को बढ़ावा देती है, हमारे कर्तव्य को बढ़ावा देती है, शारीरिक ऐशो आराम को बढ़ावा नहीं देती है। मन, मन कैसे मजबूत होगा, मन की शांति कैसे मिलेगी, असली खुशी जो है, जो रियल हैप्पीनेस है, वो हम लोग कैसे गेन करेंगे, how will, how will we gain the real happiness, इसके बारे में हमारी सभ्यता बात करती है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये चैप्टर। गांधी जी कहते हैं, I believe that, मैं विश्वास करता हूँ कि, आई मतलब मैं, मतलब Gandhi ji, I believe that the civilization India has evolved, जो सभ्यता भारत ने विकसित किया है, is not to be beaten in the world, उसे दुनिया में उसे मिटाया नहीं जा सकता। Nothing can equal the seeds sown by our ancestors, हमारे एंसेस्टर के द्वारा जो बीज बोया गया, कौन सा बीज? सिविलाइजेशन का बीज, सभ्यता का जो बीज बोया गया, उसके समान कोई दूसरा नहीं हो सकता। रोम वेंट, रोम की सभ्यता चली गई, रोम खत्म हो गया। Greece shared the same fate, Greece का भी वही हाल हुआ। The might of the pharaohs was broken, जो फैरोज जो थे, मिस्र के जो राजा थे, उनकी शक्ति भी खत्म हो गई। Japan has become westernised, Japan भी जो है वो पश्चिमी सभ्यता को अपना लिया। Of China nothing can be said, China के बारे में तो कुछ कहा भी नहीं जा सकता। बट इंडिया इज स्टिल, लेकिन इंडिया अभी भी समहाउ किसी तरह और other sound at the foundation, जो फाउंडेशन है इंडिया की, जो नींव है भारतीय सभ्यता की, वो सुदृढ़ है, वो एकदम साउंड है, वो एकदम हेल्दी है, मजबूत है, वो ख़त्म नहीं हुआ है। The people of Europe learn their lessons from the writings of the men of Greece और रोम। यूरोप के जो लोग हैं, the people of Europe learn their lessons, अपना जो पाठ है, जो अपना, जो वो लोग जो सीखते हैं, अपना पाठ, अपना जो कुछ भी वो लोग सीखते हैं, फ्रॉम द राइटिंग्स, किसके लेख से सीखते हैं? The main of Greece और रोम, रोम और ग्रीस के लोगों ने जो लिखा है, किताबें जो लिखी है, उनकी किताबों से, उनकी राइटिंग्स से यूरोप के लोग सीखते हैं। और, और देखिए मजे की बात कि ग्रीस और रोम जो है, which exist no longer in their former glory, और रोम और ग्रीस की सभ्यता जो है वो अपने फॉर्मर ग्लोरी में नहीं है, उनकी जो पुरानी जो शान शौकत है उसकी सभ्यता तो खत्म हो चुकी, उससे यूरोप के लोग सीख रहे हैं।
बात समझिए, जो चीज़ खत्म हो गई उससे आप क्या सीखेंगे? जो चीज़ जिंदा है, जो भारत की सभ्यता जिंदा है तो भारत से न सीखो, तुम ग्रीस और रोम से क्या सीख रहे हो? In trying to learn from them, उनसे सीखने की कोशिश में द यूरोपियंस इमेजिन that, यूरोपीय लोग जो है वो इमेजिन करते हैं, सोचते हैं कि they will avoid the mistakes of Greece and Rome, कि ग्रीस और रोम की जो सभ्यता खत्म हो गई उन लोगों ने जो मिस्टेक किया उस मिस्टेक को यूरोपीय लोग त्याग देंगे, छोड़ देंगे। मतलब उस मिस्टेक को समझने के लिए, उस मिस्टेक को त्यागने के लिए वे लोग उन लोगों से सीखते हैं। Such is their pitiable condition, और ये उनकी दयनीय स्थिति है कि उन्हें ऐसे सभ्यता से सीखना पड़ रहा है जो सभ्यता अब एग्जिस्ट नहीं करती है, ख़त्म हो चुकी है। ठीक है, अगला पैराग्राफ है, in the midst of all this, इन सभी के बीच इंडिया रिमेन्स इमूवेबल, इंडिया अडिग रहा है, and that is her glory, और यही इसकी ग्लोरी है, यही इसकी शान है। उसके बाद कहते हैं कि it is a charge against India, Bharat के अगेंस्ट में, भारत के खिलाफ यह एक आरोप है। आरोप, आरोप समझते हैं ना आप लोग, गलत आरोप जो जिसको हम लोग बोलते हैं कि अगर कोई चीज़ नहीं भी है तो झूठा, झूठी बात। तो इट इज़ ए चार्ज, ये एक आरोप है अगेंस्ट इंडिया, भारत के खिलाफ, दैट कि her people are so uncivilised, कि यहाँ के जो लोग हैं, इंडिया के जो लोग हैं वो बहुत ही अनसिविलाइज्ड हैं, असभ्य हैं, इग्नोरेंट हैं, मतलब मूर्ख हैं, अज्ञानी हैं, और स्टॉलिड, स्टॉलिड हैं मतलब मंदबुद्धि हैं। ये बस एक आरोप है। अगर, अगर यहाँ के लोग अनसिविलाइज्ड रहते, इग्नोरेंट और स्टॉलिड रहते तो यहाँ की सभ्यता ख़त्म होती नहीं। यहाँ की जो सभ्यता है, जो सिंधु नदी घाटी सभ्यता से चली आ रही है, ट्वेल्थ में आप अगर आर्ट्स रखे होंगे तो आपने पढ़ा होगा इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता, वहीं से हमारी सभ्यता जो है वो चली आ रही है। तो हमारी सभ्यता भी ख़त्म हो गई रहती। इसका मतलब है कि हम लोग अनसिविलाइज्ड, इग्नोरेंट और स्टॉलिड नहीं है। वे लोग अनसिविलाइज्ड, इग्नोरेंट और स्टॉलिड हैं जो इंडिया को ऐसा समझते हैं। ठीक है, दैट कि it is not possible to induce them to adopt any change, और वे लोग ऐसा इसलिए सोचते हैं कि यहाँ के लोग मूर्ख हैं, ऐसा इसलिए सोचते हैं कि इट इज़ नॉट पॉसिबल, कि ये संभव नहीं है to induce them to adopt any changes, कि इन लोगों पर थोपा जा सके, इन लोगों को दिया जा सके कोई भी चेंज अडॉप्ट करने के लिए। भारत के लोग कोई भी विदेशी सभ्यता को अडॉप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। किसी भी अडॉप्ट का मतलब होता है गोद लेना, स्वीकार करना। किसी भी तरह के चेंज को स्वीकार करने के लिए, अडॉप्ट करने के लिए यहाँ के लोग तैयार नहीं है। यहाँ के लोगों पर ज़बरदस्ती इंड्यूस थोपा नहीं जा सकता है कोई भी चेंज। ठीक, हम लोग नहीं चाहते हैं कि हम लोग विदेशी सभ्यता को अपनाएं ताकि हमारी सभ्यता भी खत्म हो जाएगी। वे लोग इसलिए कहते हैं कि यहाँ के लोग मूर्ख हैं। It is a charge really against our merit, ये वाकई में हमारे मेरिट के खिलाफ आरोप है। हमारा जो गुण है कि हम लोगों ने अपनी सभ्यता को बचा के रखा है, हमारा जो गुण है उस गुण के खिलाफ आरोप है। ठीक है, हम लोगों के खिलाफ आरोप नहीं है, हमारे गुण के, मेरिट के खिलाफ आरोप है। What we have tested and found, हम लोगों ने जो टेस्ट किया है, ठीक, जो जांचा है और जो पाया है, true on the anvil of experience, हमारे एक्सपीरियंस की कसौटी पर। एनविल का मतलब होता है लोहार जो है वो जो जिस सामान पर उसका एक खांचा बना रहता है, उसके पास रहता है, जिस पर वो लोहे को आकार देता है, जिसको हम लोग कसौटी भी कहते हैं। हम लोगों ने अनुभव की कसौटी पर तौल करके जो देखा है कि अगर हम लोग विदेशी सभ्यता को अपना लें तो हमारी सभ्यता ख़त्म हो जाएगी, हम लोग कहीं के नहीं रहेंगे, ठीक। तो इसलिए हम लोगों को we dare not change, हमारे, हमारी हिम्मत नहीं होती है कि हम लोग विदेशी सभ्यता को अपना लें, अपनी सभ्यता में किसी तरह का चेंज करें। मैनी थ्रस्ट दियर एडवाइस, बहुत सारे लोगों ने अपना एडवाइस जो है, अपना एडवाइस, सलाह थ्रस्ट किया, घुसेरा, ज़बरदस्ती थोपा अपॉन इंडिया, इंडिया पर। एंड she remains steady, लेकिन इंडिया जो है वो उसी तरह आगे बढ़ती रही जिस तरह से हमेशा से बढ़ती रही है। This is her beauty, और यही इसकी सुंदरता है। It is the sheet anchor of our hope, ये हमारे आशा का शीट एंकर है। शीट एंकर का मतलब होता है सुरक्षा कवच है, जिसने हमारी सभ्यता को बचा के रखा है। Civilization is that mode of conduct, civilization conduct का, कंडक्ट का वह मोड है। Civilization is that mode of conduct, व्यवहार करने का वो तरीका है जो which points out to man, जो इंसान को, मनुष्य को दिखाता है द पाथ ऑफ ड्यूटी, कर्तव्य का रास्ता। सिविलाइजेशन जो है वो कर्तव्य का वह रास्ता है जो इंसान को अपना रास्ता दिखाता है। व्यवहार करने का वह तरीका है जो इंसान को अपने कर्तव्य का रास्ता दिखाता है कि तुम्हारा कर्तव्य क्या है। Performance of duty and observance of morality, duty का जो परफॉर्मेंस है, हम लोग जो ड्यूटी करते हैं, जो प्रदर्शित करते हैं हमारी ड्यूटी, और ऑब्जर्वेंस ऑफ मोरालिटी, और नैतिकता का जो हम लोग पालन करते हैं, ठीक है, नैतिकता जो है, नैतिकता मोरालिटी जो है उसका जो पालन करते हैं, ये आर कन्वर्टिबल टर्म्स, ये दोनों जो है वो कन्वर्टिबल टर्म्स हैं, बदलते रहते हैं एक दूसरे में। कभी हमारा कर्तव्य ही हमारी नैतिकता हो जाती है और कभी हमारी नैतिकता ही हमारा कर्तव्य हो जाता है। जैसे मैं पढ़ाता हूँ बच्चों को तो मेरा कर्तव्य है पढ़ाना और मेरी नैतिकता है कि मैं अच्छे से पढ़ाऊँ, तो मेरा कर्तव्य ही मेरी नैतिकता है और मेरी नैतिकता भी मेरा कर्तव्य है। तो ये दोनों जो है वो एक दूसरे, ये दोनों एक दूसरे के कन्वर्टिबल टर्म्स हैं। जब कोई नौकरी करता है, जब कोई समाज सेवा करता है या कोई भी काम करता है, तो उसमें कर्तव्य के साथ साथ नैतिकता भी छुपी रहती है। ये हमारी सभ्यता कहती है, लेकिन विदेशी सभ्यता में ऐसा नहीं है, सिर्फ ओनली ड्यूटी है, नैतिकता नाम की कोई चीज़ नहीं है। नैतिकता जो है, मोरालिटी नाम का कोई, दया दरेग नाम का कोई भी चीज़ नहीं है।
टू ऑब्जर्व मोरालिटी, मोरालिटी का पालन करना, इज टू अटेन मास्टरी, ये है मास्टरी हासिल करना, मालिकपन, मालिक बन जाना, ओवर आवर माइंड्स, हमारे मन का मालिक बन जाना, एंड आवर पैशंस, और हमारे जुनून, जो हमारा जो जुनून होता है उसका मालिक बन जाना। मतलब अगर हम लोग मोरालिटी को ऑब्जर्व कर लेते हैं, मोरालिटी का पालन कर लेते हैं, जिसका मतलब है कि हमने अपने मन पर और अपने जुनून पर हमने काबू पा लिया। सो डूइंग, ऐसा करते हुए, we know our selves, हम लोग खुद को जानते हैं। The Gujarati equivalent for civilization, Gujarati में सिविलाइजेशन का मतलब होता है गुड कंडक्ट, अच्छा व्यवहार, अच्छे व्यवहार को ही सभ्यता कहा जाता है। ठीक, if this definition be correct, अगर ये डेफिनेशन जो है वो करेक्ट है, ऊपर में सिविलाइजेशन का डेफिनेशन यहाँ से यहाँ तक दिया गया है, ठीक, ये सिविलाई व्हाट इज सिविलाइजेशन, ये परिभाषा है। अगर ये डेफिनेशन जो है, ये परिभाषा जो है वो करेक्ट है, देन इंडिया, तब India, as so many writers have shown, जैसा कि बहुत सारे लेखकों ने दिखाया है, has nothing to learn from anybody else, किसी से भी इंडिया को सीखने की ज़रूरत नहीं है। India has nothing to learn, India को सीखने की ज़रूरत नहीं है, फ्रॉम एनीबडी एल्स, किसी से भी। And this is as it should be, और इसे ऐसा ही रहना चाहिए जैसा कि ये है। ठीक है, उसके बाद कहते हैं वी नोटिस दैट, हम लोग नोटिस करते हैं, देखते हैं कि the mind is a restless bird, दिमाग जो है, मन जो है, वो एक बेचैन पक्षी की तरह होता है। द मोर इट गेट्स, जितना ये पाता है, द मोर इट वांट्स, उतना ये चाहता है, एंड स्टिल, और फिर भी, रिमेन्स अनसेटिस्फाइड, और ये असंतुष्ट रहता है। The more we indulge in our passions, हम लोग जितने अपने पैशन को, अपने जुनून में घुसेंगे, जितने अपने जुनून को हावी होने देंगे खुद पर, the more unbridled they become, उतना अनियंत्रित हो जाएगा हमारा जुनून, हमारा पैशन जो है। आवर एंसेस्टर्स, हमारे पूर्वजों ने इसलिए set a limit to our indulgences, हमारा जो भोग विलास है, हम लोग जो भोग विलास करते हैं, भोग विलास का मतलब होता है ऐशो आराम की ज़िंदगी जीना, उस उस पर हमारे पूर्वजों ने एक लिमिट सेट करके रखा था कि इससे ज़्यादा भोग विलास नहीं करना है। दे सॉ दैट, वे लोग देखते थे, उन लोगों ने देखा कि happiness was largely a mental condition, जो हैप्पीनेस है, जो खुशी है, वो काफ़ी हद तक मेंटल कंडीशन है, एक दिमागी स्थिति है। कोई भी इंसान दिमाग से खुश होता है, अपने मन से खुश होता है। खुश होने के लिए ज़रूरी नहीं है कि उसके पास रुपया, पैसा, धन दौलत, ऐशो आराम होना चाहिए। एक फ़कीर, एक गरीब, एक भिखमंगा भी खुश हो सकता है और एक अमीर, एक बहुत बड़ा करोड़पति, अरबपति व्यक्ति भी दुखी हो सकता है। तो happiness is largely depend on mental condition. Happiness जो है वो मेंटल कंडीशन पर आधारित होता है।
ये बताती है हमारी सभ्यता, हमारी संस्कृति। लेकिन जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है वो बताती है कि खुशी तभी मिलेगी जब हमारे पास खूब सारा धन दौलत ऐशो आराम शान शौकत होगा। साइकिल से चलने में खुशी नहीं मिलेगी, कार से चलने में खुशी मिलेगी। बात समझ रहे हैं? रेडियो पर गाना सुनने में खुशी नहीं मिलेगी, कोई कोई गायक सामने में बैठा है उस पर गाना सुनने में खुशी नहीं मिलेगी, बल्कि किसी पब में जाने से या किसी क्लब में जाने से या टीवी में किसी थिएटर में जाने से खुशी मिलेगी। भात रोटी खाने से खुशी नहीं मिलेगी, बल्कि चिकन बर्गर पिज़्ज़ा खाने से खुशी मिलेगी। ऐसा वेस्टर्न सिविलाइजेशन बताता है। लेकिन हमारा जो सिविलाइजेशन है वो बताता है कि हैप्पीनेस जो है, खुशी जो है, लार्जली अ मेंटल कंडीशन, ये एक मेंटल कंडीशन है, दिमागी स्थिति है। दिमाग से, अपने मन से कोई व्यक्ति खुश और मन से कोई व्यक्ति उदास हो सकता है या हो जाता है। ठीक है, उसके बाद कहते हैं कि a man is not necessarily happy, एक व्यक्ति आवश्यक नहीं है कि वो इसलिए हैप्पी हो, खुश हो, because he is rich, क्योंकि वो अमीर है, और unhappy because he is poor, और दुखी है क्योंकि वो गरीब है। The rich are often seen to be unhappy, जो रिच लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, वो अक्सर अनहैप्पी देखे जाते हैं, नाखुश देखे जाते हैं। The poor to be happy, जबकि जो गरीब लोग हैं वो खुश देखे जाते हैं। Millions will always remain poor, करोड़ों लोग हमेशा गरीब रहेंगे। हमारे देश में सब के सब तो अमीर नहीं ना हो सकते हैं, करोड़ों लोग हमेशा हमेशा गरीब ही रहेंगे, क्योंकि जब सब अमीर हो जाएगा तो देश नहीं चलेगा, ठप हो जाएगा देश। बात समझ रहे हो? करोड़ों लोग हमेशा गरीब रहेंगे। ठीक, ऑब्जर्विंग ऑल दिस, इन सभी चीज़ों को देखते हुए आवर एंसेस्टर्स डिसुएडेड अस, हमारे पूर्वजों ने हमें मना किया, फ्रॉम लग्जरीज, विलासिता से दूर रहो, लग्जरी से दूर रहो, एंड प्लेजर्स, और खूब सारे आनंद से दूर रहो। We have managed with the same kind of plough as existed thousands of years ago. Thousands of years ago, हजारों साल पहले जो हमारे अस्तित्व में था उसी से हम लोग काम चला रहे हैं, उसी हल से हम लोग काम चला रहे हैं। हमारे पूर्वज कहते थे कि खेत में हल जोतो, ट्रैक्टर से हल जोत के कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, we have retained the same kind of cottages, हमारे पास वही झोपड़ियाँ हैं, सेम काइंड ऑफ कॉटेजेस, उसी प्रकार की कॉटेज हैं, झोपड़ियाँ हैं, that we had in former times, जो हमारे पास पूर्वज के समय में थी, हमारे पूर्वजों के समय में थी, वही झोपड़ियाँ हमारे पास आज भी हैं। ठीक है, and our indigenous education remains the same as before, और हमारा जो एजुकेशन है, जो इंडिजेनस एजुकेशन है, वो अभी भी वैसे ही है जैसा पहले था।
We have had no system of life corroding competition, हमारे पास जीवन नष्ट करने वाला कोई भी कंपटीशन नहीं था। आज का कंपटीशन जो है वो cut and cut the throat competition है, गला काट प्रतियोगिता जिसको कहते हैं, वो कंपटीशन हो चुका है। क्योंकि हम लोग मॉडर्न सिविलाइजेशन की तरफ, वेस्टर्न सिविलाइजेशन या मॉडर्न सिविलाइजेशन की तरफ बढ़ रहे हैं, इसलिए हर व्यक्ति एक दूसरे की गला का, एक दूसरे का गला काटने पर उतारू है। ये हमारा सिविलाइजेशन नहीं समझाता है, नहीं सिखाता है। कहते हैं गांधी जी कि ईच, प्रत्येक, प्रत्येक व्यक्ति, each followed his own occupation, प्रत्येक व्यक्ति अपना ऑक्यूपेशन फॉलो करता था, अपने पे, अपना पेशा करता था, अपना रोजगार करता था और ट्रेड या अपना व्यापार करता था, and charged a regular wage, और रोज़ कुछ ना कुछ कमाता था। इट वाज नॉट दैट, ऐसा नहीं था कि वी डिड नॉट नो, हम लोग नहीं जानते थे हाउ टू इन्वेंट मशीनरी, कि मशीन का आविष्कार कैसे करें। ऐसा नहीं था कि हम लोग नहीं जानते थे मशीन का आविष्कार करना, हम लोग भी मशीन बना सकते थे। बट आवर फोर फादर्स, लेकिन हमारे जो फोर फादर्स थे, हमारे जो पूर्वज थे, न्यू दैट, जानते थे कि if we set our hearts after such things, अगर हम अपना दिल इन सब चीज़ों के पीछे लगा दें, वी वुड बिकम स्लेव्स, हम लोग गुलाम बन जाएंगे इन चीज़ों का, इन मशीनों का, and lose our moral fibre, और हमारा जो नैतिक बल है वो हम लूज कर देंगे, खो देंगे। दे, वे लोग, देयरफॉर इसलिए, आफ्टर ड्यू डेलिब्रेशन, बहुत विचार विमर्श करने के बाद, डिसाइडेड, डिसाइड किया, निर्णय किया कि वी शुड ओनली डू, हमें वही करना चाहिए, what we could with our hands and feet, जो हम लोग अपने हाथ और पाँव से कर सकते हैं, हमें बस वही काम करना चाहिए, मशीन के पीछे नहीं भागना चाहिए। आज के ज़माने में भी अगर मशीन हटा दिया जाए दुनिया से तो सभी लोगों को रोज़गार मिल जाएगा। दे सॉ, उन लोगों ने देखा कि आवर रियल हैप्पीनेस, हमारी जो असली खुशी है, एंड हेल्थ, और जो हमारा स्वास्थ्य है, जो बॉडी है, consisted in a proper use of our hands and feet, वो तभी कंसिस्ट रह सकता है, लगातार बना, अच्छा बना रह सकता है, जब हम लोग अपने हाथ और अपने पाँव का प्रॉपर यूज़ करें, उचित उपयोग करें तभी। दे फर्दर रीजन्ड दैट, बाद में उन्होंने कारण दिया, आगे वो कारण देते हैं कि सिटीज़, दैट लार्ज सिटीज़, जो बड़े बड़े शहर थे, वेयर अ स्नेयर, वे एक जाल थे। स्नेयर का मतलब होता है ट्रैप या जाल। एंड यूजलेस इनकम्ब्रेंस, और बेमतलब का जो है इनकम्ब्रेंस जो है वो था, मतलब बेमतलब का भीड़ भड़क्का था। जो बड़े बड़े शहर होते हैं वो बेमतलब का जाल होता है और इनकम्ब्रेंस बोझ एकदम एकदम उबाऊ जगह होता है। And that people would not be happy in them, और लोग उसमें कभी भी खुश नहीं रह सकते। That were दैट कि there would be gangs of thieves, कि वहाँ पर चोरों का समूह रहता है, चोरों का समूह हो सकता है, है एंड रॉबर्स और डाकुओं का समूह वहाँ पर रहता है शहरों में। Prostitution and vice flourishing in them, prostitution जो है वैश्यावृत्ति वो, और वाइस फ्लरिशिंग, और जो वाइस चीज़ें हैं, जो बुरी चीज़ें हैं, जो घटिया चीज़ें हैं, वो फ्लरिश होती है वहाँ पर, वो खूब फलती फूलती है। इन देम वहाँ पर। एंड that और poor man would be robbed by rich man, और वहाँ पर अमीर लोगों के द्वारा गरीब लोगों को लूटा जाता है या लूटा जा लूटा जाएगा। शहरों में ऐसा ही होता है, अमीर लोग गरीब लोगों को लूटते हैं। देखते हैं दस दस हज़ार की नौकरी कराकर करोड़ों रुपया कमाते हैं अमीर लोग, लूट ही रहे हैं ना, अपना घर, अपना परिवार, अपना सब कुछ छोड़ करके जाते हैं दस हज़ार बारह हज़ार का नौकरी करने के लिए शहरों में, और वो वहाँ पर उन्हें चूसा जाता है, उनकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, उसके बाद गांव में आकर के ज़िंदगी जीते हैं। They were therefore satisfied with small villages, इसलिए हमारे पूर्वज दे वेयर सेटिस्फाइड, संतुष्ट थे छोटे छोटे गांवों से। वे लोग शहर शहर की तरफ रुख नहीं करते थे, शहर से डरते थे वे लोग, ठीक है। दे सॉ that, उन लोगों ने देखा कि किंग्स एंड their swords, राजा और उनकी तलवारें, were inferior to the sword of ethics, वो जो राजा की तलवारें थी वो इन्फेरियर थी, न्यूनतर थी, मतलब कम थी। किसके किसके तलवार के आगे में? एथिक्स, नीति, जो शिक्षा है, जो एजुकेशन है, उसके तलवार के आगे में राजा महाराजाओं की तलवार भी कम थी। एंड they therefore, और इसलिए उन लोगों ने held the sovereigns of the earth to be inferior to the rishis and fakirs, और इसलिए उन्होंने सॉवरिन जो सर्वोच्च सत्ता है, जो राजा महाराजा ना बन करके वे लोग ऋषि मुनि और फ़कीर की तरफ वे लोग आगे बढ़ते थे, क्योंकि वे लोग जानते थे कि ऋषि मुनियों के आगे राजा महाराजा की कोई वैल्यू नहीं है। राजा महाराजा भी ऋषि मुनि के आश्रम में पाँव पकड़ने के लिए जाते थे, ठीक है, कि महाराज ये प्रॉब्लम है, बताइए क्या सॉल्यूशन होगा। ए नेशन, एक राष्ट्र, with a constitution like this, एक राष्ट्र जहाँ पर ऐसा संविधान हो जैसा संविधान हमारे देश में है, is fitted to teach others, वो दूसरों को पढ़ाने के लिए, दूसरों को सिखाने के लिए फिट है, than to learn from others, दूसरों से सीखने के लिए नहीं। हमारा देश दूसरे देशों को सिखाने के लिए है। जहाँ पर ऐसा संविधान हो जिस देश में, वो देश दूसरों को सिखाएगा, दूसरों से सीखेगा नहीं। दिस नेशन हैड कोर्ट्स, यहाँ पर इस राष्ट्र में, इस देश में कोर्ट थे, लॉयर्स थे, डॉक्टर्स थे, but they were all within bonds, लेकिन वे सब एक ब, एक बॉन्ड के अंदर थे, एक बंधन के अंदर थे। एवरीबडी न्यू that, सभी जानते थे कि these professions were not particularly superior, ये जो प्रोफेसर, वे जो प्रोफेशन है, ये जो पेशा है, वो बहुत बड़ी पेशा नहीं है, वो बहुत बड़ा पेशा नहीं है।
मोर ओवर, हालांकि these vakils and vaidyas did not rob people, और वे जो वकील और वैद्य होते थे वे लोगों को लूटते नहीं थे, लेकिन आज का वकील और आज का जो वैद्य होता है वो लोगों को लूटता है। दे वेयर, उस समय के वकील और वैद्य जो थे, they were considered people's dependents, वे लोग लोगों के ऊपर निर्भर थे, लोगों पर आश्रित थे। आज लोग उन पर आश्रित हैं। नोट दियर मास्टर्स, और वे लोग लोगों के मालिक नहीं थे, लोग उन लोगों के मालिक थे। जस्टिस वाज टॉलरेबली फेयर, न्याय जो था एकदम उचित था। The ordinary rule was to avoid courts, साधारण नियम ये था पुराने ज़माने में कि कोर्ट को लोग अवॉइड करते थे, कोर्ट कचहरी नहीं जाते थे। There were no touts to lure people into them, और ना ही कोई दलाल था जो उन लोगों को लालच दे करके कोर्ट तक ले जाए, कचहरी तक ले जाए। This evil too was noticeable only in and around capitals, और ये जो एविल है, ये जो बुराई है, ये केवल कैपिटल्स में, राजधानियों में विकसित हुई। कोर्ट कचहरियाँ जो है वो बड़े बड़े शहरों में विकसित की गई है, वो पश्चिमी सभ्यता का ही then है। बड़े बड़े कोर्ट और कचहरी जो लोगों को लूटती है। गांव में आज भी लोग कोर्ट कचहरी नहीं जाते हैं, आपस में बैठ करके सुलह कर लेते हैं। बात समझे? The common people lived independently, आम लोग स्वतंत्रतापूर्वक रहते थे। And followed their agricultural occupation, और अपने खेती बाड़ी जो पेशा है उनका खेती, उसको वे लोग फॉलो करते थे, खेती बाड़ी करते थे। They enjoyed true home rule, वे लोग सच्चे होम रूल को, असली होम रूल को, गृह घर के नियम को फॉलो करते थे, कोर्ट कचहरी के नियम को फॉलो नहीं करते थे। यही ट्रू होम रूल था गांधी जी के नज़रों में, ठीक है। द Indian Civilization, जो भारतीय सभ्यता है, एज डिस्क्राइब्ड बाय मी, जैसा कि मेरे द्वारा वर्णन किया गया है, गांधी जी कहते हैं, has been so described by its votaries, और जैसा मैं बता रहा हूँ कि भारतीय सभ्यता के बारे में, वैसे ही यहाँ इसके वोटर बताते हैं, जो यहाँ के आम लोग हैं वो भी यही बताते हैं। आप किसी बूढ़े बुजुर्ग से पूछ करके देख लीजिएगा। In no part of the world, दुनिया के किसी भी पार्ट में, एंड अंडर नो सिविलाइजेशन, और किसी भी सभ्यता के अंदर, have all men attained perfection, प्रत्येक लोगों ने परफेक्शन प्राप्त कर लिया हो, एक जो पूर्णता प्राप्त कर ली हो, ऐसा कभी नहीं हुआ है। The tendency of human civilization is to elevate the moral being. Indian civilization की जो टेंडेंसी है, जो प्रवृत्ति है, वो है मोरल बीइंग को, नैतिकता को एलिवेट करना, बढ़ावा देना, विकास करना। That of the western civilization, वहीं पर वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो है, is to propagate immorality, वो अनैतिकता को प्रोपोगेट करता है, बढ़ावा देता है, फैलाता है। The latter is godless, और इस अंत में जो मिलता है वेस्टर्न सिविलाइजेशन में वो क्या होता है, जो लेटर है, जो बाद है, जो भविष्य है, वो गॉडलेस है, ईश्वर विहीन है, ठीक। The former is based on, जो हमारा जो पूर्व है, जो हमारी जो पूर्व है, जो हमारा प्राचीन है, हमारा जो अतीत है, वो बेस्ड ऑन, जो वो आधारित है, बिलीफ इन गॉड, भगवान में विश्वास करने पर आधारित है। लेकिन मॉडर्न सिविलाइजेशन का जो फ्यूचर है वो गॉडलेस है, भगवान विहीन है। सो अंडरस्टैंडिंग, ऐसा समझते हुए, एंड सो बिलीविंग, और ऐसा विश्वास करते हुए, it behoves every lover of India, Bharat के हर एक प्रेमी के लिए उचित है कि to cling to the old civilization, वो ओल्ड Indian Civilization जो हमारी पुरानी सभ्यता है उससे चिपका रहे, इस तरह चिपका रहे, even as a child clings to the mother's breast, जिस तरह एक बच्चा, छोटा बच्चा माँ की छाती से चिपका रहता है, उसी तरह प्रत्येक भारत के प्रेमी को, प्रत्येक भारतीय को अपने ओल्ड Indian Civilization से चिपक के रहना चाहिए। ठीक है। I am no hater of the West, मैं पश्चिमी का, पश्चिमी सभ्यता का हेटर नहीं हूँ, मैं उस, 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 मैं पश्चिमी सभ्यता से नफरत करने वाला व्यक्ति नहीं हूँ, गांधी जी कहते हैं। I am thankful to the West, मैं बल्कि मैं तो पश्चिमी सभ्यता का थैंकफुल हूँ, कृतज्ञ हूँ। For many a thing I have learned from western literature, मैं ये जो वेस्टर्न लिटरेचर है, जो पश्चिमी साहित्य है, जो इंग्लिश है, उससे मैंने बहुत कुछ सीखा है, इसलिए मैं उसे नफरत नहीं करता हूँ। But I am thankful to modern civilization, लेकिन मॉडर्न सिविलाइजेशन को मैं धन्यवाद देता हूँ फॉर टीचिंग मी, वो क्योंकि उसने मुझे सिखाया दैट कि if I want India to rise to its fullest, fullest high height, कि अगर मैं चाहता हूँ कि इंडिया जो है वो राइज करे, वो बढ़े अपने उच्चतम शिखर तक, इट्स फुलेस्ट हाइट, अपने उच्चतम शिखर तक, I must tell my countryman, मैं अपने देशवासियों को फ्रैंकली कहना चाहूँगा कि, पूरा एकदम फ्रैंकली कहना चाहूँगा कि after years and years of experience of modern civilization, modern civilization को सालों साल अनुभव करने के बाद, I have learn to one lesson from it, मैंने एक पाठ, एक सीख मैंने मॉडर्न सिविलाइजेशन से लिया है, और वो सीख ये है कि, एंड that is that, वह सीख ये है कि we must shun it at all cost, हमें हर कीमत पर इसे त्याग देना चाहिए, मॉडर्न सिविलाइजेशन को त्याग देना चाहिए, मैंने यही सीखा है, गांधी जी कहते हैं। अगला पैराग्राफ है what is that modern civilization, वो जो मॉडर्न सिविलाइजेशन है वो क्या है, वास्तव में मॉडर्न सिविलाइजेशन है क्या? तो वो कहते हैं Gandhi ji, it is the worship of the material, ये मटेरियल की पूजा है, भौतिक, भौतिक वस्तुओं की पूजा है। भौतिक वस्तुएं मतलब जो हमें शारीरिक सुख देती है, जैसे मशीन, मशीनरी हो गया, फ्रिज हो गया, पंखा हो गया, एसी हो गया, कूलर हो गया, नए नए कपड़े हो गए, ठीक है, गाड़ी हो गया, ये भौतिक चीज़ें जो हमारे हमें शारीरिक सुविधा देती हैं, उन सब चीज़ों की पूजा है modern civilization. It is the worship of the brute in us, हमारे अंदर जो ब्रूट है, जो पशु प्रवृत्ति है, जो जानवर है, उसकी पूजा है modern civilization. It is unadulterated materialism, ये विशुद्ध भौतिकवाद है। अनएडल्ट्रेटेड का मतलब होता है एकदम शुद्ध, एकदम विशुद्ध, जिसमें कुछ मिलावट ना हो, विशुद्ध मटेरियलिज्म है, विशुद्ध भौतिकवाद है। And modern civilization is nothing, और मॉडर्न सिविलाइजेशन कुछ भी नहीं है, if it does not think at every step of the triumph of material civilization. अगर मॉडर्न सिविलाइजेशन हर एक स्टेप पर, हर एक कदम पर मटेरियल सिविलाइजेशन की विजय को नहीं देखता है, मतलब मटेरियल मटेरियलिटी जो है, जो भौतिक चीज़ें हैं, उस उस वो सभ्यता, मॉडर्न सिविलाइजेशन को आप मटेरियल सिविलाइजेशन भी कह सकते हैं। तो मटेरियल के विजय को, मटेरियल के जीत को अगर हर एक स्टेप पर नहीं देखा जाए तो फिर वो मॉडर्न सिविलाइजेशन नहीं है, ठीक है। उसके बाद है इट इज़ परहैप्स अननेसेसरी, शायद ये बेकार है, नेसेसरी नहीं है, ज़रूरी नहीं है। इफ़ नॉट यूजलेस, अगर यूजलेस न हो, बेमतलब का न हो, to weigh the merits of the two civilization, दो सभ्यता के गुणों के बीच, दो सभ्यता के गुणों को तौलना ज़रूरी नहीं है। अगर ऐसा न करना पड़े तो हमें करना भी नहीं चाहिए। इट इज़ लाइकली दैट, ये ऐसा ही है कि West has evolved a civilization, पश्चिमी देशों ने ऐसी सभ्यता विकसित की है सूटेड टू इट्स क्लाइमेट, जो इसके क्लाइमेट को, जो इसके वातावरण को सूट करता है, एंड सराउंडिंग्स, और इसके अगल बगल के जीवन को सूट करता है। एंड सिमिलरली, और उसी प्रकार, वी हैव अ सिविलाइजेशन, हमारे पास, इंडिया के पास ऐसी सभ्यता है सूटेड टू आवर कंडीशन, और जो हमारे कंडीशन, हमारी स्थिति को सूट करता है। And both are good in their own respective spheres, और दोनों अपने अपने क्षेत्र में सही हैं। लेकिन अगर हम उन लोगों के सिविलाइजेशन को कॉपी करना चाहें तो ये बुरी बात है। उन लोगों की सभ्यता है, ठीक है, वे लोग माने, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई रोक टोक नहीं है, लेकिन हमें उनकी सभ्यता को अपनाना नहीं चाहिए। उसके बाद है the distinguished characteristic of modern civilization, आधुनिक सभ्यता की जो डिस्टिंग्विश्ड कैरेक्टरिस्टिक है, जो विशिष्ट चरित्र है, is an indefinite multiplicity of human wants, वो ये है कि ये ह्यूमन का जो वांट है, जो इंसान की जो ज़रूरतें हैं, उसे अनियंत्रित, इंडेफिनिट, एकदम अनिश्चित मात्रा में मल्टीप्लाई कर देता है, उसको कई गुना बढ़ा देता है हमारी ज़रूरतों को। आज आप लोग देखते होंगे बेमतलब की ज़रूरतें आज हमारे आसपास घूम रही हैं। जिसके, जिसे मोबाइल की कोई ज़रूरत नहीं है उसके पास मोबाइल है, हेडफोन है, जिसके पास कार का कोई ज़रूरत नहीं है, बाइक का कोई ज़रूरत नहीं है, चौक पर जाने के लिए बाइक खरीद लेता है। ये सब क्या है? ये सब हमारे जो बेमतलब की चीज़ है, जो मटेरियलिटी है, उसको बढ़ावा देना है, जो हमारे, हमें शारीरिक नुकसान देती है। ठीक, हमें अपने हाथ और पाँव का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए।
उसके बाद है the the characteristic of ancient civilization, जो प्राचीन सभ्यता है उसका जो जो कैरेक्टरिस्टिक है, उसका जो गुण है वो ये है कि एन इम्परेटिव रेस्ट्रिक्शन अपॉन, वो एक जोरदार रेस्ट्रिक्स रेस्ट्रिक्ट करता है, जोरदार जो है वो प्रतिबंध लगाता है, रोक लगाता है अपॉन these wants, इन सभी इच्छाओं पर, और ए स्ट्रिक्ट रेगुलेटिंग ऑफ, और उसको एक स्ट्रिक्ट एक कर एक कड़ाई से रेगुलेट करता है, उसको नियंत्रित करता है हमारी इच्छाओं को। कौन? हमारी सभ्यता हमें ये सिखाती है कि हमें अपनी इच्छाओं को रेगुलेट करना आना चाहिए। द मॉडर्न और वेस्टर्न इनसैटिएबलनेस, जो मॉडर्न है, जो आधुनिक और जो पश्चिमी इनसैटिएबलनेस है, जो असंतुष्टता की भावना है, वो arises really from want of living faith in the in a future state. भविष्य की स्थिति में जो लिविंग फेथ है, जो हमारी हमारा जो विश्वास है फ्यूचर में, उसकी वजह से उसकी वजह से हमारी असंतुष्टता बढ़ती है कि हमें फ्यूचर में ये चाहिए होगा, हमें भविष्य में ये चाहिए होगा, और जमा कर लें, और कमा लें, और ये सब चीज़ कर लें। ये मॉडर्न सिविलाइजेशन हमें सिखाती है। एंड देयरफॉर, और इसलिए ऑल्सो इन डिविनिटी, और इसलिए भगवान में भी, दैवीय शक्ति में भी भरोसा करते हैं, क्योंकि फ्यूचर तभी है। फ्यूचर पर अगर कोई भी भरोसा कर रहा है, इसका मतलब है कि वो ईश्वर पर भरोसा करता है, तभी वो फ्यूचर पर भरोसा कर रहा है। The restraint of ancient और ईस्टर्न सिविलाइजेशन अराइजेज फ्रॉम, और जो एंशिएंट और ईस्टर्न सिविलाइजेशन, जो हमारी सभ्यता है, जो पूर्वी सभ्यता है या जो प्राचीन सभ्यता है, वो रेस्ट्रेन करता है, रोक लगाता है। अराइजेज फ्रॉम अ बिलीफ, वो एक विश्वास से उत्पन्न होता है। Often in spite of our selves, हम हो या न हो, इन अ फ्यूचर स्टेट, ऐसे फ्यूचर स्टेट में विश्वास करता है जिसमें हम हो या न हो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है वो ये बताता है कि हम होंगे ही फ्यूचर में, लेकिन हमारी सभ्यता ये बताती है कि हम कल जिंदा रहेंगे या नहीं रहेंगे उसका कोई ठीक नहीं है। लेकिन वेस्टर्न सिविलाइजेशन बताती है, सिखाती है कि हम कल जिंदा रहेंगे ही, उस पर काम करती है। And the existence of a divine power, और इसलिए हम लोग डिवाइन पावर में हम लोग भी विश्वास करते हैं, वो लोग भी विश्वास करते हैं ईश्वरीय शक्ति में। Some of the immediate and brilliant result of modern inventions, कुछ तात्कालिक और कुछ ब्रिलियंट जो रिजल्ट्स हुए हैं, जो परिणाम निकले हैं किस चीज़ के, आधुनिक खोज के, मॉडर्न इन्वेंशंस के, आर टू मैडनिंग, वो इतने पागल हैं, जो खोजों का जो परिणाम निकला है वो इतने पागल कर देने वाले हैं, टू रेसिस्ट, कि इनको रोका नहीं जा सकता है। ठीक है। But I have no manner of doubt, लेकिन मुझे किसी प्रकार का संदेह नहीं है कि द विक्ट्री ऑफ मैन, कि इंसान की जो जीत है, लाइज इन दैट रेसिस्टेंस, वो उस अवरोध में है जिस पर वो नियंत्रण करता है, अपने वांट्स पर, अपने इच्छाओं पर जो इंसान नियंत्रण नियंत्रण करता है, उसी में इंसान की असली जीत है। ठीक है।
उसके बाद है we are in danger of bartering, हम लोग बार्टरिंग के खतरे में है। बार्टरिंग का मतलब होता है किसी सामान का आदान प्रदान करने को बार्टरिंग कहा जाता है, ठीक है, बार्टर। तो we are in danger of bartering away the permanent good for a momentary pleasure. एक क्षण की खुशी के लिए हमें, हमारे पास जो हमेशा की जो खुशी है, उस एक क्षण की खुशी के बदले में है हम हमेशा की खुशी जो परमानेंट गुड है उसके बदले में जो मोमेंट्री प्लेजर है, जो एक क्षण की खुशी है, उसे हम लोग दे रहे हैं। एक क्षण की खुशी ले रहे हैं और परमानेंट गुड को हम लोग दे रहे हैं। यही हमें मॉडर्न सिविलाइजेशन बताती है, ठीक। Just as in the west, पश्चिमी में, पश्चिम में, पश्चिमी देशों में, अमेरिका, इंग्लैंड वगैरह सब में, they have made wonderful discoveries in in things material. पश्चिमी देशों ने वंडरफुल डिस्कवरीज किए हैं, आश्चर्यजनक खोज किए हैं मटेरियल के रूप में, भौतिक चीज़ें बनाने में। सिमिलरली, उसी प्रकार Hinduism has made still more marvellous discoveries in things of religion of the spirit of the soul. आत्मा के उत्साह, मन को मजबूत करना और जो धार्मिक चीज़ें हैं उन सब चीज़ों में हमारी सभ्यता ने बहुत ही महत्वपूर्ण खोज किया है, मार्वेलस डिस्कवरीज की हैं। But we have no eyes for these great and fine discoveries, लेकिन हमारे पास आंखें नहीं हैं उस महान और अच्छी डिस्कवरी को, खोज को देखने के लिए। स्वामी विवेकानंद के बारे में हम पढ़ सकते हैं, बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े लेखक, बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े थिंकर पैदा लिए हैं जिन्होंने दुनिया को बहुत कुछ दिया है, सिखाया है, ठीक। आज भी दुनिया गीता से बहुत कुछ सीखती है, रामायण से बहुत कुछ सीखता है, लेकिन हम लोग नहीं सीख रहे हैं। वी आर डेजल्ड, हम लोग चकाचौंध हैं, हम लोग एकदम चकित हैं बाय द मटेरियल प्रोग्रेस, जो भौतिक चीज़ें जो बढ़ रही है, आविष्कार हो रहा है नया नया, एरोप्लेन बन गया, उसके बाद बाइक बन गया, एकदम रेसिंग कार बन गया, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमें मटेरियल प्लेजर देती है, उससे हम लोग इतने चकाचौंध हो, हो गए हैं कि वेस्टर्न साइंस हैज़ मेड, जो वेस्टर्न साइंस ने बनाया है, उसके चक्कर में हम लोग एकदम चकित हो गए हैं। I am not enamoured of that progress. Gandhi ji कहते हैं कि मैं उन प्रोग्रेस से, उन सब आविष्कार से, उन्नति से मैं इनेमर नहीं हूँ, मैं खुश नहीं हूँ। इनफैक्ट, वास्तव में, इट ऑलमोस्ट सीम्स एज, ये ऐसा ही दिखाई पड़ता है कि God in his wisdom, God इतने चतुर हैं, हैज़ प्रिवेंटेड इंडिया, जिन्होंने इंडिया को बचाया है, from progressing along those lines, उन लाइंस में, उन सीमा के अंदर इंडिया नहीं बढ़ा है, मटेरियल के अंदर इंडिया नहीं गया है। ये मैं मानता हूँ कि भगवान ने ऐसा किया है, गॉड ने ऐसा किया है। सो that, ताकि it might fulfil its special mission of resisting the onrush of materialism. जो मटेरियलिज्म का जो प्रवाह है, जो तूफान है, उस मटेरियलिज्म के भौतिक चीज़ों के तूफान को रेसिस्ट करने के लिए, रोकने का जो मिशन है इंडिया का, उसको वो बनाए रखे, मटेरियलिज्म को बढ़ावा न दे, इस पर भगवान ने इंडिया को ऐसी शक्ति प्रदान की है। ठीक है, आफ्टर ऑल आखिरकार there is something in Hinduism, Hinduism में कुछ न कुछ तो ऐसा है जो that has kept it alive, जिसने इसे बचाए रखा है, हिंदुइज्म को जिंदा करके रखा है, हिंदुत्व को जिंदा करके रखा है अप टिल now, अभी तक। It has witnessed the fall of Babylonian, ये जो है हमारी सभ्यता जो है, इंडिया की जो सभ्यता है वो गवाह है बेबीलोनियन सभ्यता के विनाश का, सीरियन सभ्यता के विनाश का, पर्सियन के विनाश का, इजिप्ट की सभ्यता का विनाश का। हमारी सभ्यता गवाह है, खड़ी होकर के देख रही है सबके विनाश का नाटक। Cast a look around you, अपने चारों तरफ एक नज़र दौड़ाओ तुम। गांधी जी कह रहे हैं हम लोगों से कि अपने कास्ट अ लुक, एक नज़र दो, अराउंड यू अपने अगल बगल में। वेयर इज रोम, रोम कहाँ गया? वेयर इज ग्रीस, ग्रीस कहाँ गया? Can you find today anywhere the Italy of Gibbon. Gibbon एक बहुत बड़े अंग्रेजी साहित्यकार हैं जिन्होंने रोम के विनाश की किताबें लिखी हैं, विनाश के कारण की किताबें कि रोम का विनाश क्यों हुआ, उस पर वो गिब्बन एक व्यक्ति का नाम है जो इटली के थे। तो उस गिब्बन की इटली कहाँ गई? और rather the ancient Rome और रोम वाज इटली, क्या रोम ही इटली था? वो पुराना जो रोम था वो कहाँ गया? इटली तो आ गया लेकिन रोम कहाँ गया? गो टू ग्रीस, ग्रीस जाओ। Where is the world famous Attic civilization, कहाँ जो दुनिया की सबसे प्रसिद्ध सिविलाइजेशन जो एटिक सिविलाइजेशन थी वो कहाँ गई? देन कमिंग टू इंडिया, तब इंडिया आओ। Let one go through the most ancient records, किसी को बोलो या खुद तुम एंशियंट रिकॉर्ड्स देखो, प्राचीन रिकॉर्ड को खोजो। And then look around you, और तब तुम अपने अगल बगल में देखो। And you would be constrained to say, और तुम ये कहने को विवश हो जाओगे। कंस्ट्रेंड का मतलब होता है विवश होना, ये कहने को विवश हो जाओगे, यस हाँ, I see here ancient India still living, मैं आज भी उस पुराने इंडिया को जीता जागता देख रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद कहते हैं ट्रू, हाँ ये सच है। देयर वेयर डंग हिप्स, कहीं कहीं गोबर का ढेर मिल जाएगा। टू हेयर एंड देयर, ये जहाँ तहाँ गोबर का ढेर मिल जाएगा। But there are rich treasures buried under them, लेकिन उन्हीं गोबर के ढेर में जो रिच ट्रेडर ट्रेजर्स है, जो हमारा जो एकदम अमूल्य संपत्ति है, जो हमारी सभ्यता है, वो दफन है, वो गरी हुई है और जिंदा है। And the reason and the reason why it has survived, और यही कारण है कि हमारी सभ्यता ने इतने लंबे वर्षों तक क्यों सर्वाइव किया, क्यों जिंदा है। Is that the end which Hinduism set before it was not development along material but spiritual lines. और इसी कारण से हिंदुइज्म ने ऐसा इस तरीके से सेट किया कि हमारा जो डेवलपमेंट है, हमारा जो विकास है, वो मटेरियल के क्षेत्र में नहीं, भौतिकवाद के क्षेत्र में नहीं, बल्कि स्पिरिचुअल आध्यात्मिकता की ओर हमारा विकास हुआ है।
Our civilization, हमारा कल्चर, आ, हमारा जो सभ्यता है, हमारी जो कल्चर है, संस्कृति है, आवर स्वराज, हमारा जो स्वराज है, हमारा जो देश है, डिपेंड, डिपेंड करता है, निर्भर करता है, not upon multiplying our wants, हमारे इच्छाओं को, हमारी ज़रूरतों को बढ़ाने में विश्वास नहीं करता, उस पर निर्भर नहीं है, बल्कि किस पर निर्भर करता है? सेल्फ इंडल्जेंस, सेल्फ इंडल्जेंस पर भी निर्भर नहीं करता है। खुद भोग, आप खुद भोग विलास कर रहे हैं, सामान का, अ, उपभोग कर रहे हैं, उस पर हमारी सभ्यता जो है वो डिपेंड नहीं करती है। बट लेकिन किस पर डिपेंड करती है? अपॉन रेस्ट्रिक्टिंग वांट्स, हमारी इच्छाओं को रेस्ट्रिक्ट करने पर जोर देती है, इच्छाओं को नियंत्रित करने पर जोर देती है। सेल्फ डिनायल, उस इच्छाओं को त्यागने पर जोर देती है। ठीक है, उसके बाद है European civilization is no doubt, European civilization निसंदेह सूटेड फॉर the Europeans, Europeans के लिए सूट, सूट करता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। But it will mean ruin for India, ये इंडिया की बर्बादी का कारण बनेगा। इफ़ अगर we endeavour to copy it, अगर हम लोग इसे कॉपी करने का प्रयास करते हैं वेस्टर्न सिविलाइजेशन को, यूरोपियन सिविलाइजेशन को, तो ये इंडिया के लिए विनाश का कारण बनेगा। This is not to say that we may not adopt and assimilation whatever may be good and capable of assimilation by us. ऐसा नहीं कहा जा सकता कि we not, we may not adopt and assimilate, कि हम लोग उस सभ्यता को एडॉप्ट नहीं कर सकते हैं, हम लोग उस सभ्यता को अपनी सभ्यता में मिश्रित नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं। What ever may be good, अब जो अच्छा हो या बुरा हो वो अलग बात है, हम लोग उस सभ्यता को अपना सकते हैं। And capable of assimilation by us, और हम लोगों के पास इतनी शक्ति है, इतनी क्षमता है कि हम लोग उस सभ्यता के साथ जी भी सकते हैं। लेकिन as it does not mean, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि even the Europeans will not have to part with whatever evil might have crept into it. लेकिन हमारे सभ्यता में जो बुराई आएगी पश्चिमी सभ्यता के साथ, उसका हिस्सेदारी वो यूरोपियंस भी होंगे। मतलब यूरोपियंस जो आएंगे हमारी सभ्यता में, क्योंकि अगर हम लोग उसकी सभ्यता अपनाएंगे तो वे लोग फिर हमारे पास आएंगे। 200 सालों की आज़ादी हम लोगों ने अंग्रेज़ों से ली, पश्चिमी देशों से ली, क्यों? क्योंकि हम अपना देश एक अलग, अ, सभ्यता, अब हम अपना अपने रीति रिवाज से, अपने तौर तरीके से जीना चाहते थे। लेकिन अब फिर वही आ रहा है कि हम लोग फिर से वेस्टर्न सिविलाइजेशन को अपना रहे हैं, तो क्या होगा, फिर से वेस्टर्न लोग आएंगे, यूरोपियंस आएंगे, और हमारे सभ्यता में, हमारे देश में जो बुराई आएगी उसके वे लोग भी भागीदार होंगे और हमारी सभ्यता, हमारा देश पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। कोई भी देश ज़रूरी नहीं है कि उसे बम से उड़ा दिया जाए तभी ख़त्म होगा, उसकी सभ्यता संस्कृति को ख़त्म करके भी उस देश को ख़त्म किया जा सकता है। ठीक है, तो उन लोगों से तो हम बच गए, लेकिन अब उनकी सभ्यता जो हम पर हावी हो रही है, इनसे बचना ज़रूरी है। ठीक, उसके बाद है the incessant search for material comforts, ये जो लगातार सर्च हो रहा है, खोजते हैं हम लोग मटेरियल कंफर्ट्स, जो भौतिक जो आनंद खोजते हैं, एंड their multiplication, और उस वो जो कई गुना जो वो बढ़ जाता है वो आनंद, इज़ सच एन एविल, वो सच वास्तव में एक बुराई है, ऐसी बुराई है। And I make bold to say that, और मैं ये कहने के लिए एकदम बोल्ड हूँ, साहस, साहस भर के मैं ये कह रहा हूँ, कहता हूँ कि that the Europeans themselves will have to remodel their outlook, कि यूरोपियंस को भी, कि यूरोपियन लोगों को भी अपने नज़रिए को थोड़ा बदलना चाहिए, रीमॉडल करना चाहिए अपने आउटलुक को। If they are not to perish under the weight of the comfort, कि वे लोग अपने कंफर्ट के बोझ तले दब के मर न जाएं, ख़त्म न हो जाएं, to which they are becoming slaves, जिसके वे गुलाम होते जा रहे हैं यूरोपीय लोग, जिस कंफर्ट के वे लोग जो कंफर्ट पैदा कर रहे हैं, जो आराम पैदा कर रहे हैं लोगों के लिए कि आपको ग-, उठना नहीं है, सारा काम रोबोट कर देगा, रोबोट बना रहे हैं वे लोग, बहुत सारी चीज़ें बन रही है, आविष्कार हो रहा है। तो जो कंफर्ट का जो वेट है, उस आराम का जो वजन है, उस वजन के अंदर में पेरिस न हो जाए, ख़त्म न हो जाए, जो लोग जिसके वे लोग गुलाम बन रहे हैं, मैं उन लोगों को भी कहना चाहूँगा एकदम बोल्ड होकर के कि वे लोग भी थोड़ा संभल जाएं। ठीक, it may be that my reading is wrong, हो सकता है कि मेरी समझ गलत हो, गांधी जी कह रहे हैं, हो सकता है मैं गलत हूँ, बट I know that, लेकिन मैं जानता हूँ कि फॉर इंडिया, इंडिया के लिए, उन लोगों के लिए मैं गलत हो सकता हूँ, हो सकता है, लेकिन इंडिया के लिए to run after the golden fleece, ये जो गोल्डन फ्लीस है, गोल्डन फ्लीस का मतलब ऐसी चीज़ें जो वास्तव में है नहीं, लेकिन वो लुभाने वाली होती हैं, जो दूर से लगती है बहुत चमकदार है, बहुत अच्छी है, और ऐसी वस्तुएं जिसको प्राप्त करने में जान भी जा सकता है। मान लो सांप की मणि, मणि का नाम आपने सुना होगा, जिसे, जिसका रक्षा सांप करता है, तो मणि जो है वास्तव में बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है या बहुत ही कॉस्टली होता है, लेकिन उस मनी को प्राप्त करने में हमारी जान भी जा सकती है। तो ये जो मटेरियलिज्म है, ये जो भौतिक, भौतिकवादी जो सामान जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन बना रहा है, जो यूरोपियन लोग बना रहे हैं, वो एक गोल्डन फ्लीस के तरह है, उसी मनी के तरह है जिसकी रक्षा सांप करते हैं। उस, उस वस्तुओं को हासिल करने में हमारी जान भी जा सकती है, इंडिया, इंडिया ख़त्म हो सकता है। Is to court certain death, मृत्यु निश्चित है। Let us engrave on our heart, engrave का मतलब होता है लिखना, अंकित करना। चलिए हम लोग अपने दिल पर लिख लें, अंकित कर लें। The motto of a western philosopher, एक वेस्टर्न फिलोसफर हैं, एक पश्चिमी देश के ही, पश्चिमी देशों के ही एक फिलोसफर हैं, दार्शनिक है, जिसका ये कथन जो है ये हम अपने दिल पर अंकित कर लें, लिख लें। और कौन सा कथन है? Plain living and high thinking. हमारा जो लिविंग होना चाहिए, हमारा जो जीवन होना चाहिए वो प्लेन होना चाहिए, सादा होना चाहिए, और हमारा जो थिंकिंग है वो हाई होना चाहिए। ये इंडिया के लोगों ने, इंडिया का आदमी नहीं बोला है, इंडिया का कोई फिलोसफर नहीं बोला, ये विदेशी फिलोसफर नहीं बोला है। इसका मतलब है कि ज़रूर कुछ ना कुछ लोचा है मटेरियलिज्म में, सुख सुविधा में, तभी उन्होंने कहा है कि plain living and high thinking. हमारा लिविंग जो है वो प्लेन होना चाहिए, लेकिन थिंकिंग हमारी हाई होनी चाहिए, सोच उच्च होना चाहिए, सादा जीवन उच्च विचार। इस लाइन को हम लोग अपने दिल पर छाप दें, एकदम गोदना गोदा लीजिए। उसके बाद है टुडे it is certain, आज ये निश्चित है कि that the millions can not have high living, कि करोड़ों लोगों के पास उच्चा ऊंचा जीवन नहीं हो सकता है, उच्च जीवन नहीं हो सकता है। एंड विद अ फ्यू, और हम लोग जो थोड़े लोग हैं, हु प्रोफेस, जो स्वीकार करते हैं, to do the thinking for the masses, जो हम लोग बहुत सारे लोगों के बारे में सोचते हैं, क्योंकि हमारे देश में करोड़ों लोग गरीब हैं, वे लोग हाई लिविंग नहीं कर सकते हैं, ऊंचा जीवन नहीं जी सकते हैं, लेकिन उच्च विचार तो रख सकते हैं सादा जीवन जीते हुए। रन द रिस्क, ये रिस्क उठाते हैं, ऊंचा जीवन जीने का प्रयास करते हैं। In vain search after high living, बेमतलब का खोज करते हैं ऊंचा जीवन जीने के लिए। ऑफ मिसिंग हाई थिंकिंग, और इस चक्कर में उच्च विचार को खो बैठते हैं। उच्च ऊंचा जीवन जीने के चक्कर में ऊंचा विचार जो है उसे भी खो देते हैं, ना उन्हें ऊंचा जीवन मिल पाता है, ना उनका विचार ही ऊंचा हो पाता है। इन सब चीज़ों से हमें इन सब चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। उसके बाद कहते हैं civilization in the real sense of the term, सभ्यता जो है वो असली शब्दों में consists not in the multiplication, वो हमारे इच्छाओं को बढ़ाने में, बढ़ाने का नाम सभ्यता नहीं है, but in deliberate and voluntary restriction of want, जबकि हमारे इच्छाओं पर वॉलेंट्री एक सामंजस्य स्थापित करने की बात है, और रेस्ट्रिक्शन जो है, अवरोध जो है, एकदम डेलिबरेट, डेलिबरेटली रूप से, एक, एक नियंत्रित रूप से हमारे इच्छाओं को नियंत्रण करने का नाम है civilization. This alone increases and promotes, और यही जो चीज़ है अपने इच्छाओं को काबू में रखना, यही प्रमोट करता है, बढ़ावा देता है कंटेंटमेंट, संतोष की भावना को, संतुष्टि को, रियल हैप्पीनेस, असली खुशी को, एंड कैपेसिटी फॉर सर्विस, लोगों की सेवा करने की जो कैपेसिटी है उस चीज़ को बढ़ावा देता है, ठीक है।
उसके बाद है लास्ट पैराग्राफ है, a certain degree of physical harmony and comfort. जो फिजिकल हार्मोनी और कंफर्ट है, जो शारीरिक सामंजस्य और जो आराम है, वो एक सर्टेन डिग्री तक, ए सर्टेन डिग्री, एक, एक निश्चित ऊंचाई तक, निश्चित सीमा तक ये नेसेसरी है, ज़रूरी है। शरीर को भी आराम की ज़रूरत होती है तो वो एक निश्चित सीमा तक ज़रूरत है, ठीक है। लेकिन वो जो ज़रूरी है, मान लीजिए, मान लीजिए कि कोई ऐसी चीज़ जिसकी मुझे एकदम सख्त ज़रूरत है, अगर वो चीज़ मुझे ना मिले तो मुझे, मुझे बहुत परेशानी का सामना करना पड़ेगा, और वो चीज़ मुझे मिल जाती है, और वो चीज़ मिलने के बाद मेरी परेशानी हल हो जाती है, लेकिन उस चीज़ की मुझे आदत पड़ जाती है, तो वो आदत नहीं पड़ना चाहिए। सिंघम फिल्म में एक डायलॉग था कि मेरी ज़रूरतें कम है इसलिए मुझ में दम है। मतलब आपको अपनी ज़रूरतों को नियंत्रित करना ज़रूरी है, तभी आप में दम होगा, ठीक है। But above a certain level, लेकिन एक सर्टेन लेवल के, एक निश्चित लेवल के बाद it becomes a hindrance instead of help. लेकिन एक जब ये आराम जो है एक सर्टेन लेवल से ज़्यादा जब बढ़ जाता है, तब ये आपकी मदद नहीं करेगा, बल्कि तब ये आपको बाधा पहुंचाएगा आपकी ज़िंदगी में, अपने आपके शरीर को कमज़ोर करेगा, आपके सोचन शक्ति को कम करेगा, ठीक है। देयरफॉर, इसलिए the idea of creating an an unlimited number of wants, इसलिए the idea of creating an unlimited number of wants, जो अनलिमिटेड नंबर ऑफ जो, जो इच्छा है, जो ज़रूरतें हैं, उसको क्रिएट करने का जो आइडिया है, जो विचार है, एंड सेटिस्फाइंग देम, और उनको संतुष्ट करना जो है, seems to be a delusion and a snare. ये एक डिल्यूजन, एक भ्रम और एक जाल की तरह दिखाई पड़ता है कि बहुत सारे ज़रूरतें पैदा करें और वो, वो और, और उस ज़रूरतों को पूरा भी करें, ये एक जाल ही है। सुबह से लेकर के शाम तक, दिन से लेकर के रात तक लोगों को मेन मेन क्या किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। सुबह में आप लोग जब उठते होंगे तो बताइए, पूरे दिन में आपको मोबाइल का कितना, कितनी देर आपको मोबाइल की ज़रूरत पड़ती है। हो सकता अगर आप पढ़ते हैं मोबाइल से, जितनी देर पढ़ते हैं उतनी ही देर मोबाइल का ज़रूरत पड़ता है, या जितनी देर बात करते हैं उतनी देर। उसके अलावा मोबाइल का कोई ज़रूरी है? कोई ज़रूरत नहीं है मोबाइल का, लेकिन हम लोग उस मोबाइल को यूज़ करते रहते हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक वगैरह वगैरह देखते रहते हैं। तो वो जो है वो Mahatma Gandhi बोल रहे हैं कि वो आदत जो है वो बेकार है, वो जाल है जिसमें आप फंस जाते हैं, और ये चीज़ आपको हेल्प नहीं करेगी, ये चीज़ आपको हिंड्रेंस करेगी, आपके जीवन में बाधा उत्पन्न करेगी, ठीक है। ये यही तो मॉडर्न सिविलाइजेशन है। The satisfaction of one's physical needs, किसी एक व्यक्ति के फिजिकल नीड्स, जो शारीरिक ज़रूरत है उस, उसकी संतुष्टि के लिए, even the intellectual needs of one's narrow self, और किसी का जो इंटेलेक्चुअल नीड्स है, जो मानसिक जो ज़रूरत है, वो सब मिल करके एक, एक वो खुद को उसको नैरो कर देता है, संकीर्ण कर देता है। Must meet at a certain point a dead stop.
ये सारी चीज़ें एक निश्चित पॉइंट तक ही रहना चाहिए, उससे आगे नहीं बढ़ना चाहिए। ना तो हमारा फिजिकल नीड और ना ही हमारा इंटेलेक्चुअल नीड जो है वो एक निश्चित पॉइंट से ऊपर नहीं जाना चाहिए, उसको हमें एकदम कंट्रोल करके रखा जाना चाहिए। बिफोर, इससे पहले कि it degenerates into physical and intellectual voluptuousness, कि वो हमारा शारीरिक और हमारा मानसिक भोग न बन जाए, हमारा मानसिक विलासिता न बन जाए, हमारा मानसिक या शारीरिक आनंद न बन जाए। जब तक उसकी ज़रूरत हो तभी तक यूज़ करना चाहिए, वो हमारा शारीरिक आराम न बन जाए। बात समझे? आप कुर्सी लगा के हवा जब बहती है तो आप एसी रूम के बदला में पेड़ के नीचे बैठ करके भी ठंडी हवा ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको एसी रूम का आदत लग गया तो पेड़ की हवा जो है वो आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो उस चीज़ से बचना चाहिए इंसान को। A man must arrange his physical and cultural circumstances, एक व्यक्ति को अपने शारीरिक और उसका जो कल्चरल सर्कमस्टांसेस, जो सांस्कृतिक जो परिवेश है उसके बीच में उसको ज़रूर तालमेल बिठा के रखना चाहिए, उसको ज़रूर अरेंज करके रखना चाहिए, सो that ताकि they do not hinder him, ताकि वो सारी चीज़ें जो है वो उनको हिंडर ना करे, रोके ना। In his service of humanity, मनुष्य मानव मानवता के लिए जो वो सेवा करे, जो जो व्यक्ति सेवा करता है मानवता को, उसमें कोई बाधा न पहुंचाए। ये सारी चीज़ें, विलासिता जो है, आनंद जो है। On which all his energy should be concentrated, और उनकी सारी जो एनर्जी है, सारा जो ताकत है वो एक जगह कंसंट्रेट हो, एक जगह एकत्रित हो। बाकी विलासिता के चक्कर में, भोग विलास के चक्कर में उनकी एनर्जी जो है वो वेस्ट ना हो जाए। पहले के ज़माने में एक इंसान क्या क्या कर सकता था, कितनी बड़ी बड़ी किताबें लिखता था, क्या कुछ नहीं करता था, बड़ा बड़ा खेत जोत के रख देता था, दिल्ली मुंबई पैदल चला जाता था, साइकिल से चला जाता था, अप डाउन कर लेता था। लेकिन आप चौक पर अभी पैदल जाके देखिए, आपकी स-, आपकी हालत ख़राब हो जाएगी। आप, आप, आप थोड़ा एक, एक कट्ठे में आप कुदाल, कुदाल चला कर देखिए, आप, आपकी क्या स्थिति होती है, क्या हो गया है। ये सब इसलिए हुआ है क्योंकि हम लोगों ने अपनी ज़रूरतों को अपने विलासिता का कारण बना दिया है। Mahatma Gandhi कहते हैं कि हमारी सभ्यता संस्कृति हमारे ज़रूरतों को, हमारे नीड्स को, हमारे वांट्स को कंट्रोल करना सिखाती है, जबकि वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो है, जो आधुनिक स-, जो सभ्यता है, जो मॉडर्न सिविलाइजेशन है, वो हमारी ज़रूरतों को पैदा करता है और उसको पूरा करने का प्रयास करता है, जिसमें हम लोग उलझे रह जाते हैं और हमारी ज़िंदगी जो है वो एकदम बेकार हो जाती है। मदद के बदले में हमें हमारी ज़िंदगी में सिर्फ बाधा ही पहुंचती है। ठीक है, तो शेयर कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। बहुत सारा वीडियो पड़ा हुआ है, जाके देखिए। Thank you so much, bye bye, take care.